हेलो एवरीवन, नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद, जय श्री राम, हर हर महादेव। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Bankers Adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है गगन। तो कैसे हैं आप सभी? तो फटाफट से एक बार आ जाइए, फटाफट से क्लास को करते हैं शुरुआत। आज कुछ अलग सा लग रहा है, चलिए एनीवे। तो कैसे हैं आप सभी? आई होप बढ़िया होंगे, घर में होंगे और बढ़िया बढ़िया अपना काम कर रहे होंगे। आज तारीख हो चुकी है 19 नवंबर। फटाफट से क्लास को स्टार्ट करते हैं। कैसे करेंगे आप सभी को पता है, तीन दिन के करंट अफेयर करते हैं हम एक दिन में। कैसे? पहले हम करेंगे जो 18 दिसंबर को करंट अफेयर किए थे उसकी क्वेश्चन आंसर फॉर्म में रिवीजन, फिर हम करेंगे आज के यानी कि 19 दिसंबर करंट अफेयर डिटेल में, और फिर क्लास के एंड में हम करेंगे 17 दिसंबर के करंट अफेयर वन लाइनर फॉर्म में। बोलो सर इतने सारे क्यों? अरे तभी तो याद रहेगा, पेपर में कैसे करके आओगे। सभी को नमस्कार, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को राधे राधे। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। पहले हम करेंगे डेज, डेट्स और थीम्स। मैं 18 को पिछले कल आपको बताना भूल गया था डेज, डेट्स, थीम, तो आज उसको पूरा करेंगे। तो पहला, तो दोस्तों 18 दिसंबर को मनाया गया जाता है नेशनल माइनॉरिटीज राइट्स डे। अब माइनॉरिटीज क्या होता है, हिंदी में बोले तो अल्पसंख्यक, मतलब हर एरिया में कहीं ना कोई ना कोई माइनॉरिटी होती है। अब वो किसके बेस पर, कास्ट के बेस पर हो सकती है, वो रिलीजन के बेस पर हो सकती है, किसी भी बेस पर माइनॉरिटी हो सकती है। जैसे कि इंडिया में मेजॉरिटी में सिर्फ एक ही रिलीजन है हिंदू, बाकी सभी रिलीजन माइनॉरिटी में आ जाते हैं। लेकिन अगर आप पाकिस्तान में जाएं, वहां पर क्या है मेजॉरिटी में, वहां पर इस्लाम है, बाकी रिलीजन माइनॉरिटी में है। फिर कास्ट के बेस पर अलग-अलग तरह के रंग के भेद पे इस पर वो मेजॉरिटी माइनॉरिटी, तो माइनॉरिटीज का राइट्स का डे था। तो नेशनल माइनॉरिटी राइट्स डे ये होता है दिसंबर 18 को मनाया जाता है। किसके लिए? कि भैया जो भी माइनॉरिटी कम्युनिटीज हैं उनको इक्वल पार्टिसिपेशन मिले, वो जो भी करना चाहें, वो किस किस बेस पर, चाहे रिलीजियस बेस पर हो, चाहे हमारी ज़बान लिंग्विस्टिक बेस पर हो, चाहे कल्चरल बैकग्राउंड हमारा कैसा है, किसी भी तरह से हमारा हम माइनॉरिटी में है तो उनको हक मिलने चाहिए। तो 18 दिसंबर को ये मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन ने इसको मनाना शुरू किया था, इसको अडॉप्ट किया था कब? दिसंबर 18 1992 को। तो ये ध्यान रखेंगे चीज़। और थीम हो जाएगी celebrating diversity and inclusion. India में तो बताने की ज़रूरत नहीं है, हम अपने आप ही बोलते हैं ना यूनिटी इन डाइवर्सिटी। इंडिया एक ऐसी कंट्री है जहां पर हमको पता भी नहीं है शायद कितनी तरह की भाषाएं बोली जाती हैं। कॉन्स्टिट्यूशन में तो अभी फिलहाल सिर्फ बाईस भाषाएं हैं, लेकिन पता नहीं कितनी ही भाषाएं बोली जाती हैं। तो India is the is the perfect example of diversity. ठीक है, यहाँ पर हमारे पास है। अब कुछ कंट्रीज हैं जिसमें लोग हमारे माइग्रेट करते हैं, इंडिया से लोग यूएसए जाते हैं, इंडिया से लोग कनाडा जाते हैं, पूरी दुनिया से बहुत सारे लोग कनाडा जाते हैं। तो वहां पर इंडिया से भी ज़्यादा डाइवर्सिटी हुई हुई है आजकल, क्योंकि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स वगैरह बहुत हैं। तो पहला है ये। दूसरा चलते हैं, 19 दिसंबर को मनाया जाता है इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे। माइग्रेंट की बात हुई थी अभी, तो इनका दिन मनाया जाता है कि भैया कोई भी इंसान दूसरे देश में वेलकम है, उनको हक मिलने चाहिए। दुनिया है ये, किसी पे इसका ऐसा नहीं है, कंट्रोल नहीं है कि भैया दूसरे देश का यहाँ नहीं आ सकता, नहीं, सभी को हक होना चाहिए। तो इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे इसीलिए मनाया जाता है। तो ऑन इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे 18 दिसंबर को ही, माफ कीजिएगा ये 19 लिख दिया मैंने गलती से, तो पीडीएफ में आपको 18 ही मिलेगा, टेंशन मत लीजिएगा, ये मैंने कर दिया ऐसे 18। तो 18 दिसंबर को ही मनाया जाता है। कह रहे कि हम कैसे जो मिलियंस लोग हैं जो माइग्रेट करते हैं इंडिया से, पता नहीं कितने लाखों लोग हर साल जाते हैं, कोई पढ़ाई करने जाता है, कोई जॉब के सिलसिले में जाता है, कोई घूमने जाता है, हो तो गए सभी माइग्रेंट्स ना, तो उनके लिए। और थीम क्या रखी है, एक्ट टुडे। दिसंबर का एक महीना है बेटा, बहुत सारे डे डेट्स और थीम्स आते हैं। आरबीआई असिस्टेंट का मेंस है जिनका 31 का, और जिन्होंने SBI क्लर्क को टारगेट रखा हुआ है, दिसंबर महीना आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा हो गया ये। तीसरा आते हैं बीस दिसंबर, यानी कि 20 दिसंबर थोड़ी था ये तो 19 दिसंबर था आई थिंक, माफ कीजिएगा एक, एक दिन आगे चला हुआ हूं मैं। तो ये भी 19 दिसंबर को, ये भी 19 दिसंबर को, तो ये आज के दिन मनाया जाता है सिक्सटी सेकेंड गोवा का लिबरेशन डे। सर मतलब देश कब आज़ाद हुआ? 1947 में, लेकिन गोवा कब आज़ाद हुआ? 1961 में। वहां पर पुर्तगाली रह रहे थे भैया, वो ना गए थे कहीं भी, गोरों ने भी वहां पर कब्जा नहीं किया था, वहां पर पुर्तगालियों का ही कब्जा था। तो 1961 में वहां पर गोवा में पुर्तगाली थे, फिर इंडियन आर्मी ने वहां पर एक्शन करना पड़ा, वहां पर उनको अपने एक्शन किया, फिर जाकर गोवा आज़ाद हुआ और हमारा वहां पर झंडा फहराया गया दिसंबर 19 1961 को। उसे भी ऑपरेशन विजय का नाम दिया। कितने विजय हो गए? एक ऑपरेशन विजय कारगिल वाला, कारगिल विजय दिवस, ऑपरेशन विजय अभी 16 दिसंबर को मना के हटे जब हमने पाकिस्तान को हराकर बांग्लादेश एक नया मुल्क बनाया, और तीसरा ऑपरेशन विजय हो गया ये। तो ध्यान रखेंगे 36 घंटे तक ऑपरेशन चला और गोवा फाइनली भारत के अंदर आ गया दिसंबर 19 1961 को। तो दोस्तों ये है, और इसकी थीम भी है freedom and self determination and patriotism and sacrifice, ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। और ये रहे कुछ इंपॉर्टेंट दिन आप सभी के सामने। हमने 10 दिसंबर से करना शुरू किया था तो तभी है, और 18 दिसंबर को माइनॉरिटी डे, 18 को ही माइग्रेंट डे, और 19 को सिक्सटी सेकेंड गोवा का लिबरेशन दिवस। ये हमने सारा कुछ यहाँ पर डाल दिया है। डेली डेली से हम update करते जा रहे हैं। जब पीडीएफ इसे पढ़ो एक बार रीडिंग इसकी जरूर करें। पेपर मेरा नहीं है, पेपर आपका है, ठीक है। इसकी रीडिंग आप जरूर करें जब भी आप इसको पीडीएफ को पढ़ते हैं। चलिए तो अब शुरू करते हैं पिछले कल के करंट अफेयर। एक बार बोलूंगा यार शेयर ही कर दो, मतलब जब तक बोलूं ना, ना कह रहे सर गगन सर आपने बोला ही नहीं, आप बोल देते ना, आपने बोल दिया लो सर हमने कर दिया लाइक, लाइक कर दो यार, शेयर भी कर दो। आओ, वनडे इतिहास में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ शतक, अरे यार फिर से वही गलत गूगल, क्या एआई बनेगा रे तू। पांच विकेट लेने वाले, पांच विकेट लेने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज गेंदबाज कौन बन गए हैं? साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहले पांच विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बन चुके हैं none other than Arshdeep Singh. इनसे पहले हमने क्या पढ़ा था कि वेंकटेश प्रसाद ने चार विकेट लिए थे 27 रन देकर, लेकिन अर्शदीप ने पांच विकेट ले लिए हैं 37 रन देकर। साउथ अफ्रीका जोहानसबर्ग करके शहर है वहां पे। अगला, छठा खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहां पर खेला जा रहा है? वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब खेला जाएगा, खेला जा रहा है नहीं, खेला जाएगा। आप ऑप्शन में देख रहे होंगे <laughs> पागल, इसने लिख दिया लाइन से। बेटा पागल नहीं हूं मैं, बस थोड़ा सा याद कराने का तरीका है आपको। तो 2018 से लेकर अब तक जितने भी खेलो इंडिया हुए हैं, कहां कहां पर हुए हैं, उनकी मैंने वेन्यू लिख दिए हैं। सिर्फ एक साल नहीं हुआ, कौन सा साल नहीं हुआ? 2021 में नहीं हुआ ये। तो 2018 में, 2019 में, 2020 में, 21 में नहीं हुआ कोविड नाइनटीन, 2022 में, 2023 में, और अब जनवरी 2024 में क्या कहां पर? तमिलनाडु में खेला जाएगा। तमिलनाडु के चार शहर थे, चेन्नई, कोयम्बटूर, मदुरई और ट्रिची के अंदर। और अभी फिलहाल बोला कि एक खेल है जो नया इंक्लूड करा है, स्क्वॉश, बाकी और जब आएंगे हम उनको इंक्लूड अपने आप ऑटोमेटिकली करते रहेंगे। फिर हमने पढ़ा था खेलो इंडिया गेम्स के बारे में, खेलो इंडिया यूथ गेम्स हैं ये, तो छठी बार हो चुका है आपके सामने टेबल। फिर हमने Haryana, Maharashtra first second first second के बारे में भी बातचीत की थी। अगला, और इसे जब शुरू हुआ था 2018 में से खेलो इंडिया यूथ गेम्स नहीं, इसे खेलो इंडिया स्कूल गेम्स कहा गया था। ये सब हम पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं, तो जस्ट रिवीजन है। अगला, नई दिल्ली में पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में अंक तालिका में कौन सबसे ऊपर है, यानी कि सबसे ज्यादा मेडल की अगर बात की जाए किसने जीते। हमने क्या पढ़ा था कि पहली बार पैरा एथलीट्स के लिए भी गेम्स हुई है खेलो इंडिया, सात खेल इसमें खेले गए थे और इसमें टॉप किया है किसने? हरियाणा ने, राइट। काफी अच्छे से हमने इस चीजों को पढ़ा था। तो 105 मेडल आए हैं टोटल हरियाणा के, 40 गोल्ड, 39 सिल्वर और 26 ब्रॉन्ज। सेकंड था उत्तर प्रदेश और थर्ड था तमिलनाडु। ये सभी हमने चीजें कर ली थी। फिर हमने बोला था एक तीन वेन्यू में सात खेल थे, कौन से खेल थे वो भी हमने पढ़े। और फिर एक प्रणव सूरमा थे हरियाणा के, जिन्होंने एक एशियन रिकॉर्ड भी बनाया था, राइट है। चलो अगला, उज्ज्वला एक पता नहीं क्या, ये मैस्कॉट है पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स का। अभी जो खेलो इंडिया पैरा गेम्स की हमने बात करी तो इसकी मैस्कॉट कौन है? शुभंकर कहा जाता है हिंदी में, तो मैस्कॉट कौन है? कई बच्चे बोलते हैं सर जरूरत क्या है मैस्कॉट की? कुछ नहीं, बस प्रतीक होता है खेलों का कि हमारे खेलों का एक कह लीजिए आप थीम क्या है, उस तरह से। तो इसका कौन था? एक स्पैरो, हिंदी में बोले तो एक गौरैया, ये है उज्ज्वला। ध्यान रखेंगे, यहां पर गलती से उज्जवल लिखा हुआ है, ये उज्जवल नहीं है, ये उज्ज्वला है। चीजों को ध्यान रखेंगे। अगला, जर्मनी ने अपना रिकॉर्ड सातवां टाइटल जीत लिया है 2023 का मेन हॉकी वर्ल्ड कप जीतकर फ्रांस को हराकर। आपसे सवाल हुआ कहां पे था? आप एक क्वेश्चन में देखो कितने क्वेश्चन छिपे हुए हैं। जीता कौन? जर्मनी। हारा कौन? फ्रांस। किसमें? जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप में। और अपना कौन सा टाइटल जीत लिया? सातवां। और हुआ कहां पर? कुआलालंपुर मलेशिया में। चार सवाल है इस एक के अंदर। जीता कौन? जर्मनी। हारा कौन? फ्रांस। कहां पर? मलेशिया में। और जर्मनी का कौन सा टाइटल है? सातवां टाइटल हो जाता है, ठीक है। और बेसिक सी बात है, first Germany, second France, third Spain और भारत आया था चौथे नंबर पर। और एडिशन कौन सा था इसका? तेरहवां। और तेरह बार में से सात बार जर्मनी जीत चुका है। देख रहे हो दबदबा।
और पूछो सर भारत कभी जीता है? ये आपने क्वेश्चन नहीं किया किसी ने भी। जी हाँ, इंडिया के पहले कैप्टन पढ़ लो उत्तम सिंह, और इंडिया दो बार जीत चुका है। ये है कुछ कच्चा चिट्ठा आपके सामने। तेरह बार में से दो बार भारत जीता है, 2001 और 16 में, दो बार अर्जेंटीना, एक बार ऑस्ट्रेलिया, एक बार पाकिस्तान। ये जूनियर वर्ल्ड कप की बात हो रही है, सीनियर की नहीं, ठीक है। लाइक करते रहो यार, देखो दिल ना तुम तोड़ देते हो, छन्न से आवाज आती है मुझे। <laughs> चलो अगला, कहां का डायमंड बोर्स दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस बन चुका है यूएसए के पेंटागन को भी पीछे छोड़कर? Very important question, question of the day कह लीजिए आप। तो कहां का है डायमंड बोर्स? 6.7 मिलियन स्क्वायर मीटर बड़ा है, साढ़े सड़सठ लाख मीटर बड़ा है, स्क्वायर मीटर बड़ा है ये। ये है सूरत का डायमंड बोर्स। और बोर्स मैंने क्या बताया था, जहां पर डायमंड की ट्रेडिंग की जाती है। दुनिया का 90% डायमंड जो है, जो पन्ना आ, क्या होता है, और वो जो प्रीशियस स्टोन्स होते हैं 90% यहाँ पर पॉलिश करके बाहर कंट्रीज में बेचे जाते हैं। तो सूरत के डायमंड बोर्स के बारे में हमने बेहतरीन से एक बढ़िया सी वीडियो भी देखी थी, याद है आपको। फिर हमने पढ़ा था कि इसका नींव पत्थर किसने रखा था, यह है उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री थी, सॉरी एक मिनट आवाज आ रही है इसमें तो <laughs> आवाज बंद कर दूं जरा, चलिए। हाँ, तो इसका जो वो पत्थर रखा था, जो क्या कहते हैं हम, क्या कहते हैं, नींव पत्थर रखा था जो इस वक्त की उत्तर प्रदेश की गवर्नर आनंदीबेन पटेल ने रखा था, जो उस वक्त गुजरात की मुख्यमंत्री थी। ये ड्रीम सिटी का एक पार्ट है, diamond research and mercantile city का एक पार्ट हो जाता है। इसे बनाया है दिल्ली की एक कंपनी है मॉर्फोजेनेसिस ने। एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कहां पर है? खजोड़ गांव में है, सूरत के पास, और 6.7 मिलियन यानी कि 67 लाख स्क्वायर फीट, माफ कीजिए मैंने स्क्वायर मीटर बोला है, 67 लाख स्क्वायर फीट में बना हुआ है और 32 बिलियन रुपए इसको लगे थे बनाने में। वेरी इंपॉर्टेंट चीजें सारी की सारी। बाकी हमने पिछले क्लास में सब पढ़ लिया, दोबारा नहीं पढ़ेंगे, उतना टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, करेक्ट है। चलो अगला, प्रधानमंत्री मोदी जी ने कौन सा एडिशन काशी तमिल समागमम का उद्घाटन किया नमो घाट वाराणसी में? हमने क्या पढ़ा था कि वाराणसी यानी काशी यानी बनारस का कह रहे तमिल लोगों के साथ जो पुरातन लिंक है उसे जिंदा करने की कोशिश की जा रही है। तो वहां पर एक काशी तमिल समागमम हुआ था पिछले साल भी और इस साल भी हुआ है, सिर्फ सेकंड ही एडिशन हुआ है। और इंपॉर्टेंट सवाल, कौन-कौन मिलकर करवा रहा है? IT sorry Banaras Hindu university और Indian Institute of Technology Madras, यानी कि तमिलनाडु से आईआईटी मद्रास और यूपी से बीएचयू, ये मिलकर करवा रहे हैं। और कौन करवा रहा है इसे? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। मिनिस्टर कौन? धर्मेंद्र प्रधान। चीजों को याद रखेंगे। अगला, कहां की फिल्म है चिल्ड्रंस नोबडी? इन्होंने golden royal Bengal royal sorry golden royal Bengal tiger award जीत लिया है बेस्ट फिल्म के लिए twenty ninth Calcutta international film festival में। बताएं।
एक बच्चा पूछ रहा था मुझसे कि सर हम फिर गोवा वाले फेस्टिवल को ही क्यों पढ़ते हैं, इंटरनेशनल फेस्टिवल को? कलकत्ता वाला भी तो इंटरनेशनल फेस्टिवल है और इसमें तो पैसे भी ज्यादा मिल रहे हैं। मैंने कहा बेटा क्या नाम है इस फेस्टिवल का? कह रहा sir Calcutta international film festival. मैं कहा और गोवा वाले का नाम क्या है? कहता sir India international film festival of India. मैं कहा दोबारा बोल। कह रहा international film festival of India. मैं दोबारा बोल इंटरनेशनल, फिर समझा। वो कह रहा ओ वो इंडिया लेवल पर। मैं कहा जी हाँ, तो ये सिर्फ कलकत्ता लेवल पर है। कलकत्ता इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल वो international film festival of India है, इसलिए उसकी मान्यता ज्यादा है। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? एक इजरायली मूवी थी चिल्ड्रंस नोबडी, यहाँ का सबसे बड़े अवार्ड को कहा जाता है रॉयल बंगाल टाइगर अवार्ड, जो मिला है Israeli movie children of nobody को। चलिए इंदिरा गांधी, एक मिनट, चलिए Indira Gandhi prize for peace disarmament and development 2023 के लिए किसे मिला बताए, आपके सामने है options. Indian Medical Association, trained nurses association of India, Daniel Barenboim या फिर अलू अब, अली अबू अवाद। पढ़े आराम से देना जवाब को, सोच समझकर गड़बड़ मत कर देना यार, दिल तोड़ दोगे अगर आपने गड़बड़ कर दी इसकी। छन से टूटेगा मेरा सपना और जग लगेगा सूना सूना। तो जवाब इसका हो जाता है डी, यानी कि थ्री एंड फोर। क्यों? क्योंकि सर 2022 का अवार्ड मिला था वन एंड टू को और 2023 का अवार्ड मिला है थ्री एंड फोर को। ये जो तीन वाले हैं, कौन है डैनियल भाई? हमने क्या करा था, वो होते नहीं टन, ट, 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 वो है ये अर्जेंटीना से हैं। और अली अबू अवाद कौन है? ये एक पैलेस्टीन के पीस एक्टिविस्ट हैं। आओ पढ़ते हैं इनके बारे में, हमने पढ़ ही लिया बेसिकली, दोबारा क्या पढ़ते हैं। पैलेस्टीन के एक पीस एक्टिविस्ट हैं और हमारे जो डैनियल बैरनबॉयम साहब है ये टन टन वो वाले हैं। देखा टॉम एंड जेरी देखा होगा, ना टॉम चश्मा पहन के काला सा कोट पहन के ऐसे ऐसे करता है, वो वाले थे। ठीक है, ध्यान रखेंगे। इंदिरा गांधी पीस प्राइज के बारे में बात की थी, दोबारा नहीं। चलिए डॉक्टर अतुल शाह को ऑनर किया गया है 2023 के reach game changing innovator award के लिए for his contribution to dash care. किसके लिए इनको अवार्ड दिया गया है? कैंसर केयर, टीबी की केयर, लेप्रोसी की केयर या फिर हार्ट की केयर? बताएं। हार्ट सुनते ही भैया आग भी रुक गई, देख रहे हो। <laughs> तो इनको दिया गया है दोस्तों लेप्रोसी की केयर के लिए। इसको एक और नाम कहा जाता है, ये देखो, ये देखो, ये मेरे को गले में फंसेगा मेरे। तो लेप्रोसी की बीमारी को हिंदी में कुष्ठ कहा जाता है, कुष्ठ रोग। एक और नाम है इसका, हैंसन्स डिजीज भी कहा जाता है इसे। इसे क्या? हैंसन्स डिजीज ये भी कहा जाता है इसे। इस चीज को भी प्लीज ध्यान में रखेंगे। तो ये रहे डॉक्टर अतुल शाह। चलिए अगला, इस पर क्वेश्चन नहीं बनाया। डॉक्टर हेमाचंद्रन रवि कुमार, इनको कर्मवीर चक्र और रेक्स कर्मवीर फेलोशिप मिली थी। याद है हमने क्या पढ़ा था? बायोलॉजिकल साइंसेज में भाई साहब ने आग लगाई थी। कुछ क्या किया था अपने को जानने का नहीं, अपने को तो बस पानी निकालने का, सीधी सी बात है। पेपर पास करने तक मतलब रखना है, क्लियर। फिर भी पढ़, पढ़ा दिया था मैंने आपको कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट करी थी in physical and bioscience and microbiological studies में किसने? हेमचंद्रन रवि कुमार साहब ने, इसलिए इनको कर्मवीर चक्र मेडल और रेक्स कर्मवीर ग्लोबल फेलोशिप दी गई थी।
चलिए अगला, वेटरन एक्टर है कोई पता नहीं कौन, इनको इटली का सबसे बड़ा सिविलियन ऑनर दिया गया, order of merit, one of the biggest है, ऐसा नहीं है कि सबसे टॉप का है। जैसे कि इंडिया के भी सिविलियन ऑनर कौन है टॉप्स के, भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री। वैसे तो किस एक्टर की बात हो रही है, यहां बात हो रही है कबीर बेदी की। बाकी कौन है, माधुरी दीक्षित अभी fifty fourth international film festival of India में स्पेशल कंट्रीब्यूशन टू भारतीय सिनेमा। नईम सैयद जूनियर महमूद के नाम से जाने जाते हैं एक्टर, इनका रिसेंट में देहांत भी हुआ था। तो हम बात कर रहे हैं कबीर बेदी की, जिनको इटली वालों ने ऑनर किया है। चलिए अगला, इस पर क्वेश्चन नहीं बनाया कोई, बस एमिर ऑफ कुवैत है शेख नवाफ मर चुके हैं, इनकी जगह वहां के क्राउन प्रिंस शेख मिशाल आ चुके हैं। बस इतनी बातें ध्यान रखनी थी, और ये आपके लिए दोबारा से मैंने update कर दिया है, शेख साहब का नाम भी यहां पर आ चुका है। चलिए, तीन इंडियन डिफेंस के ऑफिसर्स हैं, एयरफोर्स से, नेवी से और आर्मी से, उनको दिया गया सुनहरा उल्लू यानी कि गोल्डन आउल अवार्ड कहां के राष्ट्रपति के द्वारा। हमने बड़े आराम से अच्छा, अच्छे से पढ़ा था, याद है? मैंने बोला क्या करना है तुमको पूरा नाम याद करके, घर पे बुलाना खाने को या फिर रिश्ता नहीं। <laughs> तो राष्ट्रपति कौन है इनका, रानी। रानी कहाँ का है, रानी है श्रीलंका का, यानी कि रनिल विक्रमसिंघे। तो ध्यान रखें, याद है आपको। तो श्रीलंका के राष्ट्रपति रनिल विक्रमसिंघे ने तीन भारतीय ऑफिसर्स को एयरफोर्स के, एयरफोर्स के, आर्मी के और नेवी के को गोल्डन आउल अवार्ड दिया। क्यों? क्योंकि वो यहां पर command and staff course Sri Lanka की defence services command staff college में ट्रेनिंग कर रहे थे, इसलिए वहां पर फर्स्ट आए हैं, इनको नाम मतलब ऑनर किया गया है। मेडागास्कर को दोबारा से राष्ट्रपति मिल चुके हैं, वही कौन है, एंड्री। ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे इस पर। मेडागास्कर ये हमारे भारत के पास ही है। एंड्री इनका राष्ट्रपति है, क्रिश्चियन इनका प्रधानमंत्री है। कैपिटल बड़ी प्यारी अंतानानरिवो और करेंसी एरियरी हो जाती है। चलिए ले भैया, सत्रह मिनट हो गए और बहुत बढ़िया खूबसूरत तरीके से हमने कर लिया करंट अफेयर की रिवीजन। अब आपका कर्तव्य बनता है, जैसे क्लास में आकर जय सर कहते हैं ना यार, पता है छोटे होते थे ना जब, तो ना मैं ना हमेशा यस सर बोलता था, क्योंकि मुझे पता नहीं लगता था कुछ जो प्रेजेंट बोलूंगा ना मेरे मुंह से निकलेगा कि नहीं पता नहीं। जब बोलता था सर या फिर यस सर, बच्चे बोलते थे प्रेजेंट सर। तो <laughs> वैसे ही आप भी प्रेजेंट सर कैसे करेंगे, वीडियो को लाइक करके, ठीक है। चलिए आज के Current Affairs शुरू करते हैं बड़े ही ताबड़तोड़ बढ़िया तरीके से। पहले करेंगे हम बैंकिंग के Current Affairs की शुरुआत, ठीक है। बैंकिंग के करेंगे पहले तो हम Current Affairs की शुरुआत। चलिए, मेरे पास मैसेज आया भी कि अड्डा की टी शर्ट नहीं पहनी, तो आज ही पहनी है बल्कि <laughs> याद है, नहीं तो मैं दूसरी जैकेट पहन के आता हूं, लेकिन ठंड होती है सुबह यार, बात की जाएगी इस पर। एनीवे आइए, एच डी एफ सी लाइफ ने इंश्योर इंडिया कैंपेन किया है और इससे एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। पहले देखते हैं वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या है, फिर जानते हैं इंश्योर इंडिया क्या है। आओ तो दोस्तों, H D F C life ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड कमा लिया है। कह रहे सबसे बड़ी ऑनलाइन सेल्फी मोज़ेक बनाया है। मोज़ेक समझते हैं, बहुत सारी फोटो से एक और फोटो बना देनी, समझ रहे हो, बहुत सारी फोटो से एक और फोटो बना देनी। लो आपको गूगल पर दिखा देता हूं मैं, ये मैंने सोचा नहीं था कि आपको ऐसे दिखाऊंगा, नहीं तो मैं इसी में लेकर आ जाता मैं। तो देखो मोज़ेक क्या होता है, M O S A I C, ठीक है। ये देखो बहुत सारी फोटो से एक फोटो बनानी, ऐसा कुछ, इसे भी मोज़ेक कहा जाता है। ये देखो मोज़ेक ऑफ फोटोज, जो टाइल का काम आ गया था, कह दे सर। <laughs> ये देखो ये बहुत सारी फोटोज है, लेकिन फोटो से फोटो बनी हुई है, फोटो से फोटो बनी हुई है, इसे कहा जाता है दोस्तों मोज़ेक, ठीक है, इसे कहा जाता है मोज़ेक। तो ये बनाया इन्होंने कितनी फोटोज के साथ, उन्नीस हजार सत्तानवे फोटोज के साथ। तो विशाल सबरवाल हैं जो चीफ मार्केटिंग ऑफिसर और ग्रुप हेड हैं एच डी एफ सी लाइफ के। तो इनका एम क्या था, कहते हैं कि इनको इंश्योर करना है life insurance for all by दो हज़ार सैंतालीस। तो इंडिया में क्या है, जो सरकारी नौकरी में है उसके पास तो देखो लाइफ इंश्योरेंस है, हेल्थ इंश्योरेंस है उसके पास, लाइफ इंश्योरेंस तो ऑब्वियसली आपको करवानी पड़ती है। लेकिन जो प्राइवेट में लोग काम करते हैं, मूवीज में कितना आता है भैया, सात लाख का बिल भर गया, अरे बाप रे मैं कैसे भरूं, है ना, रियल लाइफ में होता है ऐसा, क्योंकि लोग इंश्योरेंस करवाते ही नहीं है, कह रहे क्या जरूरत है। तो लाइफ इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस बहुत ही ज़रूरी चीज़ें हैं, ठीक है। कभी भी बीमार हो सकता है, भगवान करे खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए, आपका जो इंश्योरेंस आपको वहाँ पर बचाती है, और वो एज लो एज दो तीन सौ रुपये महीने से भी शुरू हो जाती है। महंगी आप करवाना चाहते हैं वो अलग चीज़ें हैं, लेकिन कम तो होती है। और लाइफ इंश्योरेंस कम से कम ज़रूर करवानी चाहिए। और लाइफ इंश्योरेंस बस ऐसा नहीं ऐसा वो मत करवाएं कि एफडी करवा दी, आरडी करवा दी। लाइफ इंश्योरेंस करवाना गोल नहीं होता। गोल क्या होता है, याद है मैंने थोड़े दिन पहले बोला था कि आपको अगर कुछ हो जाए, भगवान ना करे, तो आपके बाद उसका क्लेम मिल जाए। जैसे गाड़ी की सिर्फ इंश्योरेंस करवाना गोल नहीं है ना कि इंश्योरेंस है, गाड़ी बाय चांस कहीं टच कर जाती है उसका क्लेम मिले, वो इंपॉर्टेंट है इंश्योरेंस का। तो इनका टारगेट ये है कि दो हज़ार सैंतालीस तक सभी को इंश्योरेंस दिलवानी है। तो यही था, इसी के लिए इन्होंने एक इवेंट किया है, उन्नीस हज़ार नाइन्टी सेवन फोटोज के साथ एक मोज़ाइक बनाया है सेल्फीज के साथ। फोटो मैंने ढूंढने की बहुत कोशिश करी, मुझे कहीं नहीं मिली यार। किसी को मिलती है अगर तो मेरे टेलीग्राम पर शेयर जरूर करें। Current affairs by Gagan sir नाम से एक टेलीग्राम चैनल है, आप जुड़ सकते हैं। एच डी एफ सी लाइफ के साथ सर उठा के जियो। और फाउंडेड इन दो हज़ार, मुख्यालय मुंबई और एम डी सी ई ओ विधा पडालकर। अगला आते हैं तो कोटक महिंद्रा बैंक आईआईटी कानपुर के साथ मिलकर लॉन्च कर चुका है कोटक स्कूल ऑफ सस्टेनेबिलिटी। अब क्या चीज है पहले पढ़ते हैं। तो कह रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग के दबाव वाले मुद्दों को संबोधित करने और स्थिरता, शिक्षा, अनुसंधान और आउटरीच को बढ़ावा देने की दिशा में, बेसिकली भैया ग्लोबल वार्मिंग कैसे बचना है, सस्टेनेबिलिटी कि भैया सस्टेनेबल चीजें हम यूज करें, तेल तो ना ज्यादा फूको, है ना, कोयले ज्यादा ना फूको, ऐसी चीज यूज करो जो सस्टेनेबल हो। भैया आपके बच्चों के बच्चों के बच्चों को भी तो पेट्रोल पता होना चाहिए <laughs> क्या होता है। तो उसके लिए एक स्टडीज करवाने के लिए इन्होंने आईआईटी कानपुर ने कोटक महिंद्रा बैंक के साथ मिलकर क्या लॉन्च कर दिया, कोटक स्कूल ऑफ सस्टेनेबिलिटी। आओ तो Kotak school of sustain school of sustainability India का पहला ऐसा इंटीग्रेटेड इंस्टीट्यूशन होने वाला है जो डेडिकेटेड है सस्टेनेबिलिटी एजुकेशन के लिए। अब सस्टेनेबल गोल्स हैं ना, सत्रह गोल्स हैं जो हमें दो हज़ार तीस तक पूरे करने हैं, वैसी ही चीजें यहां पर पढ़ाई जाएंगी। अब क्योंकि कोटक महिंद्रा बैंक, कोटक जो ग्रुप है एक कॉरपोरेट है तो इनके लिए एक सीएसआर भी होती है। ये आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है समाज के लिए, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो उसके तहत ही अपने सीएसआर प्रोग्राम के तहत ही कोटक महिंद्रा बैंक ने आईआईटी कानपुर के साथ ये टाई अप किया है। अब कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में इस वक्त सबसे बड़ा करंट अफेयर क्या है, इनका नए एमडी सीईओ अशोक वसवान, वसवानी, अशोक वसवान, वसवानी, मेरे को नाम क्लियर नहीं है, ऐसे वसवान, वसवान, वसवानी, समथिंग लाइक दैट। लेकिन वो एक जनवरी से टेक ओवर करेंगे। अगर आपका आ जाता है कि आरबीआई का कि हु इज द, तो आप जवाब देंगे दीपक गुप्ता। अगर आता है हु विल बी द, तो अशोक वसवानी। ये ध्यान रखेंगे बात। उन्नीस सौ पिचासी में बना, एमडी सीईओ अभी भी दीपक गुप्ता है और डायरेक्टर हो जाता है उदय कोटक। एक जनवरी से अशोक साहब टेक ओवर कर लेंगे कोटक महिंद्रा बैंक का, इस बात का ध्यान रखेंगे आप। चलिए अगला, अरे बाप रे, तो ये क्या है भैया, इंडस इंड बैंक ने इंट्रोड्यूस किया solitaire programme for the diamond industry. Solitaire क्या होता है? होता है लड़कियां वो शादी मूवीज वगैरह में दिखाती है, सॉलिटेयर चाहिए मेरे को, अंगूठी चाहिए, तो उसके लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया इंडस इंड बैंक ने। आओ पढ़ते हैं इसके बारे में चीजें। तो भैया इंडस इंड बैंक ने लॉन्च किया Indus solitaire programme diamond industry के लिए। जैसी कुछ चीजें प्रोवाइड करेंगे, अलग से आपके लिए कार्ड बन जाएगा, ट्वेंटी फोर सेवन आपका डायमंड के लिए लॉकर बन जाएगा, फैमिली अकाउंट कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, बस बेसिकली आपको खुश कर देंगे अगर आप डायमंड में इनके साथ इन्वेस्ट करते हो तो। इंडस इंड बैंक। और अभी जो सूरत में खुला है, सूरत का जो डायमंड एक्सचेंज खुला है, दुनिया का सबसे बड़ा डायमंड बोर्स खुला है, वहां पर भी इन्होंने अपनी ब्रांच खोल दी है। कहते हैं कि भैया हमने इंडस इंड बैंक ने वहां पर भी अपनी एक ब्रांच खोल दी है दुनिया की सबसे बड़ी डायमंड की ट्रेडिंग हब के अंदर। भैया इंडस इंड बैंक पूरा पूरा खेल रहा है। सवाल यही आएगा कि भैया ये सॉलिटेयर प्रोग्राम किसने लॉन्च किया है, तो भैया आप बता देंगे कि इंडस इंड ने किया है। अब इंडस इंड के बारे में बातें पता ही है आपको यार। वो जो मेरे को बताओ, मतलब मैं ना जब करंट अफेयर बना रहा था तो मुझे मैं ये सोच रहा था कि बच्चे यार काफ़ी टाइम से जो जुड़े हुए हैं तो उनको मैं हर क्वेश्चन, हर बैंक के बाद उनके बारे में बताऊं कि कब बना था, कौन एमडी है और कौन हेडक्वार्टर है। मुझे कई बार चीज़ें लगती है कि ये तो बहुत ही रिपीटेटिव है और जनरली आप लोग पढ़ते भी नहीं है बच्चे इस चीज़ों को। तो मुझे एक बार इसके बारे में बताना, क्लास भी नहीं, क्लास खत्म होने के बाद बताना कि भैया मैं करवाऊँ ये ना करवाऊँ, हर ऐसे ही कंटिन्यू रखूँ कि भैया हर बैंक के बार, बा, बारे में उसके बाद आपको चीज़ें बताता रहूँ। अगर नहीं तो भी बताओ, अगर हाँ तो भी बताना क्लास के बाद, अभी नहीं। National News बहुत ही मजेदार news है आज। भाषिनी एआई, इसने ट्रांसलेट करी प्रधानमंत्री मोदी जी की स्पीच इन इंडियन लैंग्वेजेस। तो अब ये क्या चीज है भैया, एक एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो मोदी जी कहाँ थे? तमिल समागमम वाराणसी में। तो वहां पर ये देखो, तो मोदी जी ने यूटिलाइज किया एआई पावर्ड एक इंडियन लैंग्वेज ट्रांसलेशन टूल जिसका नाम है भाषिनी, उत्तर प्रदेश में। लोग वहां पर बैठे हुए थे, लोगों को बोला भैया सारे बच्चे अपना अपना ईयरफोन लगा दो। मोदी जी हिंदी में बोल रहे थे और उनको सुन रहा था तमिल में। बहुत ही क्रेजी, बहुत ही बढ़िया। मैंने स्पेशल आप सभी के लिए ऐप डाउनलोड करी है और आपको मैं यूज करके दिखाने वाला हूं इसको, ऐप को। तो इसमें बेटा तीन चीजें मिलती हैं। एक है इसमें लिखा है टेक्स्ट, ये जो है ये वाला टेक्स्ट है, ये इसमें मैं एक बार माइक लगा लूं, मैंने पता नहीं माइक क्यों उतार दिया एक्साइटमेंट में।
ये देखिए, तो तीन चीजें हैं इसमें। ये वाला जो डब्बा देख रहे हैं टेक्स्ट है, ये है कन्वर्स का और ये है वॉइस का। अब ये चीजें क्या है, टेक्स्ट पे अगर मैं क्लिक कर रहा हूं ना, मैं यहां पर कुछ भी लिखूंगा ना वो ट्रांसलेट कर देगा। ये तो सर बेसिक सी चीज है, गूगल भी कर देता है। वॉइस में क्या है, वॉइस में मैं अगर कुछ लिख रहा हूं ना वो उसको वॉइस में कन्वर्ट कर देता है। और कन्वर्स में क्या है, आप वो मान लो पंजाब से, मैं हूं मान लो कर्नाटका से, मुझे पंजाबी तो कहीं से भी नहीं आएगी, लेकिन मैं कन्नड़ समझ लेता हूं या फिर मैं हिंदी समझ लेता हूं। अब ट्रांसलेट कैसे करें, तो मैंने यहां पे किया है पंजाबी टू हिंदी, है ना, पंजाबी टू हिंदी किया है मैंने। अब आपको सुनाकर दिखाता हूं मैं, मैं स्पेशल कर, करा मैंने ट्राई, मैं कहा आपको बताऊंगा। जैसे पंजाबी में बोल रहा हूं, तुम क्या कर रहे हो, ठीक है, पंजाबी में बोलूंगा तुसी की कर रहे हो। सुनना अब,
आप क्या कर रहे हैं?
सुना आपको, फिर से सुनोगे, तुसी कित्थे चले हो,
कहाँ जा रहे हो?
समझ रहे हो, सुन रहे हैं आप सभी को। एक और, ਤੁਹਾਡਾ नाम की है,
तेरा नाम क्या है?
समझ रहे हो। तो बहुत ही अच्छी ऐप लगी मुझे। और इसमें देखिए लैंग्वेजेस हैं, असमीज है, बंगला है, अंग्रेजी है, गुजराती है, हिंदी है, कन्नड़ है, मलयालम है, मराठी है, ओडिया है, तमिल है, तेलुगु है। अब मैं मान लीजिए मैं, अ, हिंदी भाषा को मैं मलयालम में करना चाहूँ, तू कहाँ जा रहा है भाई,
നീ എവിടെ പോകുന്നു സഹോദരാ?
मतलब मुझे तो नहीं समझ आती, किसी को आती है तो बताओ। तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने वही बोला आप सभी को लाइव एग्जांपल दिखाऊंगा। अब इस बात पर तो लाइक बनता है, ये मेरी गारंटी है आपको, यूट्यूब पर कोई भी नहीं आपको लाइव डेमो देगा, है ना, है ना, है ना, चेक कर लेना, ठीक है। चलो एनीवे <laughs> शो ऑफ नहीं कर रहा यार, बस मेहनत कर रहे हैं तो उसके लिए थोड़ा सा एक लाइक और शेयर मांग रहा हूं आपसे यार। चलिए आओ, तो तमिल लोगों को सुनाया, कह रहे ईयरफोन लगा लो और बहुत ही बढ़िया तरीके से करो। आओ अगला चलते हैं। तो भाषिनी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे चलता है, सिंपल सी बात है, और भारतीय भाषा है इसके अंदर, सबसे बड़ी बात यह है। तो एक डेटा आया था, लोग इंटरनेट नहीं यूज कर रहे थे, कह रहे क्यों, क्योंकि जो कुछ रूरल बैकग्राउंड के लोग हैं वो कहते हैं हम तो अपनी यार घरेलू लैंग्वेज में कंफर्टेबल हैं। पंजाब का बंदा पंजाबी बोल रहा है, पंजाबी में सर्च कर रहा है, पंजाबी में पढ़ रहा है। तमिलनाडु का आदमी तमिल में पढ़ रहा है, तमिल में सर्च कर रहा है, तमिल में लिख रहा है, सब कुछ। तो इन चीज़ों के लिए इस चीज़ को इन्होंने लॉन्च किया, आगे आगे चलकर हमारे इंटरनेट में भी इंटीग्रेट कर दिया जाएगा। तो इसमें ना एक भाषा दान का भी ऑप्शन है, इसमें एक भाषा दान का भी ऑप्शन है। अब जैसे ये जो ऐप है ना, ये भी डेवलप हो रही है, अभी ना डेवलप हो रही है, अभी हर चीज इसमें क्लिक नहीं कर रही है। कुछ कुछ बेसिक चीजें अगर मैं पूछूंगा बता देगा, लेकिन कुछ टिपिकल है जो हिंदी में हम कुछ खतरनाक सा वर्ड बोल देते हैं, है ना, उर्दू में कुछ खतरनाक सा बोल दिया, पंजाबी में कुछ जहरीला सा बोल दिया, समझ ही नहीं आ रहा इसके भी। तो इसमें चीजें हैं जैसे कि सुनो इंडिया, पहले आपने बोला कुछ, उसमें आया क्या, आप लिख दो भैया ऐसी ऐसी चीज आई है, गलत लिख दी है। बोलो इंडिया, आपने बोला और इसने क्या लिखा, इसमें आप डाल सकते हो कि भैया यहां पर गलती हुई है। लिखो इंडिया और देखो इंडिया। बेसिकली हम इसको ऐप को डेवलप करने में मदद कर सकते हैं। तो इस क्लास के बाद सभी बच्चे आईओएस और एंड्रॉयड में ये ऐप जरूर डाउनलोड करें भाषिनी, और यूज करके देखें, मजा आएगा। और यूज करेंगे और ये मत बोलना सर गूगल की तरह तो है, गूगल भी इतना बढ़िया नहीं है इंडियन लैंग्वेजेस में, सीधी सी बात है, मैं बता दूंगा आपको।
अब इस बात पर लाइक तो बनता है एक बार, ठीक है। तो भाषिनी के बारे में बात करें तो भाषिनी शॉर्ट फॉर्म है भाषा की, एक इंटरफेस है। देखिए भाषा इंटरफेस का शॉर्ट फॉर्म है भाष इन। इसे also known as digital India Bhashini, इसे प्रधानमंत्री मोदी जी ने पिछले साल जुलाई 2022 में ही लॉन्च किया था और ये A I led language translation platform है जिसे कि ministry of electronics and information technology ने बनाया है। और मिनिस्टर कौन है? अश्विनी वैष्णव साहब। मजा आया ना? करना जरूर, क्लास के बाद करना, अभी मत पंगे लेने लग जाना, ठीक है। तो मोदी जी वहां पर बोल रहे थे हिंदी में, लोगों ने ईयरफोन लगाया, उनको सुन रहा था तमिल में। क्या बात है यार, है ना। चलिए अगला वीडियो देख लीजिए पहले तो। भैया प्रधानमंत्री मोदी जी ने वाराणसी के विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र का उद्घाटन किया। तो दोस्तों वर्ल्ड का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर है, आप लोग जाकर यहां पर मेडिटेट कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही खूबसूरत बनाया हुआ है। नाम पढ़ो कितना अच्छा है, स्वरवेद महामंदिर। मतलब नाम ही कितना सुंदर है ना, स्वरवेद महामंदिर। कहां पर किया है? वाराणसी में किया है। आराम से वीडियो देखो एक बार, स्पेशल आपके लिए वीडियो लाया हूं। तो मोदी जी गए थे। अब आप भाई बहुत काम करते हैं यार प्रधानमंत्री, आप एक बार फॉलो करने लगो ना प्रधानमंत्री जी को, बहुत काम करते हैं। अब कल पहले सूरत गए थे, है ना, वो डायमंड वाला उद्घाटन करने, फिर वो तमिल सॉरी फिर वो वाराणसी आए तमिल समागमम में, फिर आज यहां पर इस वाले मंदिर का इन्होंने उद्घाटन किया। तो भैया बहुत ही बेहतरीन। तो ये है दुनिया का सबसे बड़ा वर्ल्ड्स लार्जेस्ट मेडिटेशन सेंटर। आओ पढ़ें इसके बारे में। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने सोमवार को वाराणसी के उमराहा में भगवान शिव के महामंदिर का उद्घाटन किया। भगवान शिव लिखा है कहीं क्या? इसने भगवान शिव की उठा लिया। एक बहुत ही ऐतिहासिक पल था जब उन्होंने उद्घाटन किया स्वर्वेद महामंदिर का उमराहा में। ये इन्होंने भगवान शिव गलत उठा लिया है, ये नहीं है, मैं काटूंगा नहीं, भगवान का नाम है तो ठीक है। उद्घाटन किया स्वर्वेद महामंदिर का उमराहा वाराणसी में। आओ पढ़े इसके बारे में। तो दोस्तों सात फ्लोर ऊंचा है ये, पिंक मार्बल इसके लगा हुआ है और बीस हजार डिवोटी एक वक्त पर यहां पर बैठकर ध्यान कर सकते हैं। ऑब्वियसली इतने लोग कभी भी नहीं आएंगे। <laughs> मंदिर गुरुद्वारे कब भरते हैं? जब कुछ होता है ना, कुछ त्योहार होता है, गुरुपर्व होता है, रामनवमी होती है, महाशिवरात्रि होती है, वैसे तो खाली ही होता है, है कि नहीं? तो वही है। चलिए फिर भी बीस हजार लोग यहां पर आ सकते हैं एक वक्त पर। तो कम किस पर है मंदिर ये? स्वरवेद, स्वरवेद मंदिर है ये, है स्वरवेद जी पर, एक स्पिरिचुअल स्वरवेद पर एक टेक्स्ट था। तो मंदिर का नाम सदगुरु श्री सदाफल देव जी महाराज ने एक लिखा था एक टेक्स्ट जिसका नाम था स्वरवेद। इनको एटर्नल योगी कहा जाता है और इन्हें विहंगम योगा का भी फाउंडर यानी कि संस्थापक कहा जाता है। तो स्वरवेद मंदिर है। स्वरवेद क्या है? स्वरवेद एक स्पिरिचुअल टेक्स्ट है, एक धार्मिक, एक कह लीजिए आप ग्रंथ है, उसके ऊपर इस मंदिर का नाम रखा गया है। और स्वरवेद लिखा किसने था? सदगुरु श्री सदाफल देव जी महाराज ने लिखा था। इस पर स्वरवेद मंदिर का नाम है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं फिर से।
भैया ये एकदम स्पोर्ट्स आ गया बीच में, स्पोर्ट्स रुका नहीं, एनीवे कोई बात नहीं, माफ कीजिए वो ब्रेकेज आई, नहीं आई बीच में। विजय हजारे ट्रॉफी की बात करते हैं तो दोस्तों Harshal bowls Haryana to title against Rajasthan. Harshal क्या है? हर्षल पटेल, ये नहीं ध्यान रखना। पेपर में क्या सवाल आएगा कि भैया कौन जीता <laughs> विजय हजारे ट्रॉफी कौन जीता? तो भैया हरियाणा जीता है, किसे हराकर? राजस्थान को। आओ पढ़ते हैं। तो हरियाणा 2023 की विजय हजारे ट्रॉफी को Saurashtra cricket association stadium Rajkot में हराकर जीत चुका है राजस्थान को, और ये इनका पहला टाइटल है, यानी कि हरियाणा पहली बार विजय हजारे ट्रॉफी जीता है। वेरी इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखेंगे। किसे हराकर? राजस्थान को। कहां कर, कहां पर? Saurashtra cricket association stadium Rajkot में। आओ तो इनके कैप्टन्स के नामों की ध्यान रखेंगे। राजस्थान के कैप्टन थे दीपक हुड्डा और हरियाणा के कैप्टन थे अशोक मेनारिया। अब विजय हजारे ट्रॉफी के बारे में दो चार बातें। इसे रणजी वनडे ट्रॉफी भी कहा जाता है। अब रणजी ट्रॉफी ये सुना होगा आपने, भारत का, इंडिया की सबसे पुराना क्रिकेट टूर्नामेंट है रणजी ट्रॉफी। पांच दिन का खेल होता है, चार दिन का होता है, पांच दिन का टेस्ट मैच होता है बेसिकली वो होता है। उसका वनडे में वर्जन विजय हजारे, तो उसको पहले कहा जाता था रणजी, बोला कि ये जो टेस्ट मैच हो गया रणजी ट्रॉफी, इसको वनडे में भी कर देते हैं, यानी कि पचास पचास ओवर। इन्होंने नाम दे दिया उसको रणजी वनडे ट्रॉफी, लेकिन फिर विजय हजारे जी के नाम पर इसका नाम रख दिया रणजी वनडे ट्रॉफी, मतलब कि विजय, विजय हजारे ट्रॉफी। पहली बार उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में खेली गई। अभी कौन जीता हुआ है इसको? अभी अभी जस्ट जीते हैं हरियाणा, राजस्थान को हराकर। सबसे ज्यादा बार जीता है तमिलनाडु। अब देखो Static GK की अगर मैं बात करूं, ये हमने बातें पढ़ी Static GK के बारे। अब इंडिया की सबसे पुराना टूर्नामेंट जैसे मैंने बात की रणजी ट्रॉफी, उस पर सवाल बन जाते हैं। तो मैंने कल पढ़ा रणजी ट्रॉफी के बारे में, बहुत ही बढ़िया तरीके से डिटेल में पढ़ा। तो इस ट्रॉफी का नाम है के एस रंजीत सिंह जी के नाम पर। अब ये कौन है? ये इंडिया के पहले इंटरनेशनल खिलाड़ी थे जो कभी इंडिया से खेले ही नहीं। जी, एक राजा थे कच्छ रीजन के, वहां के कहीं के, कच्छ पता है आपको गुजरात में, वहां के राजा थे एक नवाब, मतलब नवाब कह रहा हूं सॉरी, प्रिंस थे। ये गए इंग्लैंड में और इंग्लैंड की तरफ से खेले हैं। तो उन, उस वक्त इन पर इल्जाम बहुत लगते थे कि आपने यार, आप तो खेल चुके हो, आप तो बहुत बढ़िया खेलते हो, इंटरनेशनल खेल चुके हो, आप इंडिया में क्रिकेट को क्यों नहीं डेवलप कर रहे। लेकिन फिर भी देख लीजिए टाइम ऐसा है कि रणजी ट्रॉफी का नाम अभी भी उनके नाम पर है। क्यों? क्योंकि महाराजा ऑफ पटियाला ने टूर्नामेंट स्टार्ट कर दिया था उनके नाम पर रणजी ट्रॉफी। तो अब तक वो वाला टूर्नामेंट अभी तक खींचा चला आ रहा है, रणजी ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी, रणजी ट्रॉफी। क्योंकि अपने आप सोचो, आजादी से पहले क्रिकेट कौन खेल रहा था? गोरे खेल रहे थे। गोरों के साथ भारतीय राजे खेल रहे थे। और राजे कौन थे यहां पर मोस्टली? अलग अलग, तो हैदराबाद के निजाम थे, कुछ जम्मू कश्मीर वाले थे, और सबसे बड़ा राजा कहाँ थे? पंजाब के थे, महाराजा ऑफ पटियाला थे जो सबसे बड़े, जो अभी के पूर्व मुख्यमंत्री हैं पंजाब के कैप्टन अमरिंदर सिंह, उनके पूर्वज। तो उन्होंने टूर्नामेंट स्टार्ट कर दिया रणजी ट्रॉफी और अभी तक चला आ रहा है। तो दोस्तों रंजीत सिंह जी ये हैं, he was the first ever Indian जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट खेला था, इंग्लैंड के लिए खेले थे ये छह साल के लिए, अठारह सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ दो के लिए, दो तक।
और कमाल की बात, एक और ट्रॉफी का नाम सुना है, दुलीप ट्रॉफी। दुलीप ट्रॉफी पता है किसके नाम पर है? दुलीप सिंह जी। वो कौन है? इन्हीं का भतीजा। <laughs> अच्छा लगा फैक्ट सुना जरूर होगा आज, आज कल आज तक, मतलब रणजी ट्रॉफी, दुलीप ट्रॉफी। अब मतलब समझ में आया तो शेयर और लाइक कौन करेगा? मैं, मैंने तो कर दिया, तुम, तुम ही। चलिए अगला, केरला का एक स्टार्टअप है जेन रोबोटिक्स, ये तीसरा आया है in global AI summit for Indian startups. Global AI summit कहां पर चल रहा है? दिल्ली में, खत्म हो चुका है ऑलरेडी। दिल्ली में हुआ था ग्लोबल एआई समिट, 28 मेंबर्स थे, 28 कंट्रीज, सॉरी 29 मेंबर्स थे, 28 कंट्रीज और एक यूरोपियन यूनियन। तो वहां पर इंडिया की तरफ से केरला का जो स्टार्टअप है जेन रोबोटिक्स, उसकी रैंक आई है थर्ड। और इसके बारे में पढ़ते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज बनाई है इन्होंने। जेन रोबोटिक्स केरला का एक स्टार्टअप है, एआई के लिए काम कर रहा था बढ़िया, और उसके लिए थर्ड रैंक आई है इसे एआई गेम चेंजर्स जीता है इन्होंने एट जीपे समिट 2023। कहां पर हुआ? भारत मंडपम नई दिल्ली, जहां पर जी ट्वेंटी हुआ था। बहुत बढ़िया। कहते हैं कि जेन रोबोटिक्स ने एआई गेम चेंजर का अवार्ड जीता है for its ground breaking G gator robotic technology. क्या बनाया इन्होंने? जी गेटर। नाम से क्या लग रहा है जी गेटर क्या होगा? ट्रांसफॉर्मर्स होगा ना कुछ, ऑप्टिमस प्राइम है ना, एट योर सर्विस, ऑटोबॉट्स, वैसा ही कुछ है। तो इन्होंने बनाई है कुछ ऐसी मशीन। अब जो लोग होते हैं, मान लीजिए एक्सीडेंट हो जाता है बहुत खतरनाक, स्पाइनल कॉर्ड की इंजरी है उनको, पार्किंसंस डिजीज है, लोग जो चल नहीं सकते बेसिकली, उनको सपोर्ट चाहिए होता है चलने के लिए, प्रैक्टिस के लिए, वो मशीन चलाई है इन्होंने। तो ये है दोस्तों जेन रोबोटिक्स को ये रिकॉग्निशन मिली है इनकी जी गेटर के लिए, जो कि एक एडवांस्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से चलने वाली रोबोटिक गेट ट्रेनर है। ये देखिए प्रॉपर पैरों में पूरा अपरेटस लगाकर आपको चलने में आपको मदद करने के लिए, नीचे ट्रेडमिल है, आप चलेंगे, प्रैक्टिस के लिए है, ऐसा नहीं है ना कोई पकड़ने वाला ना हो, बस यहां पर आपको चढ़ा दिया। तो ये जो है ये ऑलरेडी केरला जनरल हॉस्पिटल, जो जनरल हॉस्पिटल है केरला का, ये पहला सरकारी हॉस्पिटल मिला था जिन्होंने जी गेटर को डिप्लॉय किया है। मेरी ये news पढ़ के मेरा दिमाग हिल गया, सरकारी हॉस्पिटल ने इतनी महंगी कोई, इतनी डेवलप्ड, इतनी कोई एडवांस्ड मशीन ली है। नॉर्थ इंडिया में क्योंकि हॉस्पिटल्स की बात करें हम कितनी खबरें पढ़ते हैं यार। अभी परसों ही मैं पढ़ रहा था इंस्टाग्राम पे यार, किसी कहीं पता नहीं कौन सा एक हॉस्पिटल था छोटा, वहां पर एम्बुलेंस नहीं मिली, उसकी वजह से एक भाई को अपनी बहन के शव को मोटरसाइकिल पर लेकर जाना पड़ा। एक ऐसे हॉस्पिटल है, फंड्स तो आ रहे हैं, पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, एम्बुलेंस नहीं हो पा रहे। तो मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगा, जब आप लोगों की जॉब लगेगी ना, मंदिर, गुरुद्वारे, मस्जिद, गिरजाघर, आप जिस भी धर्म को बिलोंग करते हैं, आपको वहां का अपनी आस्था के हिसाब से माथा जरूर टेकिए, लेकिन कहीं ना कहीं एम्बुलेंस जरूर गिफ्ट करना, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ है उसका कभी गलत इस्तेमाल हो ही नहीं सकता। भगवान के बच्चे हैं यार लोग, किसी की जान बचाओगे दुनिया दुआ देगी आपको। लोग क्या बोलेंगे, एम्बुलेंस वाला टाइम पर आ गया था, बच गई जान, एम्बुलेंस आप देंगे। मैं नहीं कह रहा यार ब्रांड न्यू दे दो, सेकंड हैंड दे दो, लोगों से मिलकर दे दो, लेकिन यार देना ज़रूर कभी ना कभी। मैंने भी सोचा हुआ है यार कि भगवान इतना बड़ा कर दे यार कि एम्बुलेंस डोनेट करूं मैं।
सीधी सी बात है यार, हम डोनेट कब करते हैं? जब हमको लगता है कि हाँ हम कंफर्टेबल हैं, अगर मैं डोनेट करूंगा तो भी आई विल बी कंफर्टेबल। सीधी सी बात है, आप ऐसा नहीं बोल रहा मैं आपने जाकर सीधा 20 लाख रुपए खर्च देने, नहीं, अपने आप से जितना हो सके आपसे भैया डोनेट जरूर करना। अगर आप जब जब आपकी नौकरी लगे, अगर नहीं जब आपकी नौकरी लगे, आई एम कॉन्फिडेंट आप लोग मेहनत करेंगे आपकी नौकरी लगेगी। तो जो नॉट सो गिफ्टेड होंगे उनकी आप मदद करना यार। एक चीज़ ये करना, धर्म अपना बिलोंग करना, माथा टेकना बहुत बढ़िया है, गरीबों की मदद जरूर करना यार, है ना। सर्दियां आए, कंबल दे के आना किसी को, दिल से अच्छा लगेगा। भूखे को खाना खिलाना दिल से अच्छा लगता है। एम्बुलेंस देना किसी को, जान बचेगी यार, है ना। चलिए आगे चलते हैं। तो भैया इंडिया की आकाश मिसाइल अचीव कर चुकी है दुनिया का पहला एक ऐसा कुछ काम। क्या काम किया है? चार टारगेट्स को भैया एक ही बार में फोड़ दिया, वो भी 25 किलोमीटर दूर। चार मिसाइलें आ रही थी, यहां से हमारी चार गई, ढम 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 कर दिया है। बहुत ही बढ़िया, क्या बात है। तो आओ पढ़ते हैं आकाश के बारे में। तो कुछ ऐसा था, देखो ये चार मिसाइलें हमने छोड़ी और यहां से चार टारगेट आ रहे थे। तो इंडिया ने दुनिया में पहली बार ऐसा कुछ किया कि जो हमारी आकाश मिसाइल है उसने चार एरियल टारगेट्स को एक साथ ही ठा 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 करके उड़ा दिया, जब इंडियन एयरफोर्स हमारी अस्त्र शक्ति मिलिट्री एक्सरसाइज कर रही थी। ठीक है, अस्त्र शक्ति मिलिट्री एक्सरसाइज कर रही थी। तो ये कहां पर हुआ? जब हमारी एयरफोर्स अस्त्र शक्ति एक्सरसाइज कर रही थी। <laughs> अब मिसाइल का नाम है आकाश। अब एक चीज थी हमारे, आपको पता है मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? एपीजे अब्दुल कलाम जी को। आकाश मिसाइल उन्हीं की देन है। तो साल उन्नीस सौ तिरासी जब इंडिया को भी पता ही नहीं था करना क्या है, डिफेंस में हम मिसाइल भी बनाएंगे हम, तो तब वो एपीजे अब्दुल कलाम जी ने एक प्रोग्राम शुरू किया था जिसे कहा जाता है integrated guided missile development programme IGMDP। इसके तहत इन्होंने पांच मिसाइलों को तैयार किया। पटना, पता है पटना बिहार की कैपिटल, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश। पृथ्वी, आकाश, नाग, त्रिशूल और अग्नि। ये तो मैंने पटना आपको याद करने का तरीका बताया है। उन्नीस सौ तिरासी से लेकर 2008 तक ये प्रोग्राम चला और हमने पांच बहुत ही बेहतरीन मिसाइल डेवलप करी। अब इसी में हम आगे आगे मॉडिफिकेशंस किए जा रहे हैं, और दूर चला जाए, और बेहतरीन हो जाए, और ज़्यादा बारूद उठाकर जाए, और बड़ा धमाका करे। पांच मिसाइल्स किसकी देन? एपीजे अब्दुल कलाम जी की। सैल्यूट है यार। तो एनीवे, तो बियॉन्ड इट्स डोमेस्टिक एप्लीकेशन, अब आकाश जो मिसाइल है इंडिया के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब इंडिया भी असला बारूद बेचने लगा है, यानी कि हमारी जो आकाश मिसाइल है उससे भी बाहर की कंट्रीज खरीदती हैं। तो आकाश अब बहुत ही बढ़िया एक्सपोर्टेड प्लेटफॉर्म में, Akash joins a prestigious list of exported platforms, जैसे कि डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट को भी बेचा जाता है, 155 mm एडवांस्ड टाउड आर्टिलरी गन हो गई, ब्रह्मोस मिसाइल्स हो गई। तो हम इनको ऑलरेडी एक्सपोर्ट्स कर ही रहे हैं, लेकिन आगे आगे हम अपने बेहतरीन ये आकाश मिसाइल को भी एक्सपोर्ट करेंगे। और आईजीएमडीपी के बारे में मत भूल जाना, पटना, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश। चलिए, और डीआरडीओ ऑब्वियसली बात है मिसाइलें यही बनाते हैं, इसरो नहीं बनाता मिसाइलें, कंफ्यूजन तो नहीं है ना। इसरो रॉकेट बनाता है, चाहे उड़ते एक जैसे हैं, तीखे दे-, देखने में एक जैसे होते हैं, इसरो रॉकेट बनाता है, मिसाइलें इनका काम है। कब बना? उन्नीस सौ अट्ठावन, चेयरमैन समीर वी कामत। नेक्स्ट।
इंडिया ने रिटेन करी अपनी position as the largest recipient of remittances, World Bank ने बताया है। अब रेमिटेंस क्या होता है? इंडिया के आपको पता है सबसे ज्यादा लोग, मतलब सबसे ज्यादा तो नहीं, मोस्ट, मतलब मोस्ट भी नहीं, काफी लोग इंटरनेशनली कहीं ना कहीं हैं। USA, Canada, Australia, Italy, Germany, Belgium, Netherland, United Kingdom. तो वहां से ऑब्वियसली बात है अपने घर पैसे भी भेजते हैं, हमारे एनआरआईज हैं जो, ठीक है, पैसे भेजे भैया, लो भैया आप हैं यहाँ पर, आपका भाई बाहर है कि पाप भैया मेरे को आईफोन लेना था, ले भैया ने फेंके लाख रुपए ले उठा ले, भैया मेरे को पी एस फाइव लेना था, भैया ने बोले ले पचास हज़ार। तो ये इंडिया में आ रहा है पैसा। तो 2023 की बात बताई है इन्होंने कि भारत में सबसे ज्यादा पैसा आया, कितना? 125 बिलियन डॉलर पैसा आया इंडिया में। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है। क्या है रिपोर्ट का नाम? माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट। इसके हिसाब से इंडिया ने रिटेन किया है। रिटेन का मतलब क्या होता है? पिछले साल भी हम फर्स्ट पे थे। सेकंड नंबर पर है मैक्सिको 67, आधे के लगभग, आधे के लगभग है ना। तीसरे पर है चाइना 50, फिलीपींस 40 और इजिप्ट है 24। हम साउथ एशिया की बात करें हमारे वाले एरिया की, तो 7.2% का इंक्रीज हुआ है रिमिटेंसेज में, लोगों ने और ज्यादा पैसा डालना शुरू कर दिया है। और वर्ल्ड बैंक के बारे में आपको बताने की जरूरत नहीं है। 15वें प्रेसिडेंट इंडियन है, इंडियन ओरिजिन के हैं, फर्क है इंडियन और इंडियन ओरिजिन में। अजय बंगा 1944 में बना और वॉशिंगटन डीसी हेडक्वार्टर। अब किस किस को पता है कि वर्ल्ड बैंक एक ग्रुप भी है? वर्ल्ड बैंक तो वर्ल्ड बैंक है, लेकिन वर्ल्ड बैंक ग्रुप है, है ना। तो भैया वर्ल्ड बैंक ग्रुप में 5 एंटिटीज हैं, एक बार इसको अपने आप पढ़िए, ठीक है। International Bank for Reconstruction and Development, International Development Association, International Finance Corporation, Multilateral Investment Guarantee Agency और International Centre for Settlement of Investment Dispute. तो वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर 5 एंटिटीज आती हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी ध्यान रखना है। अगला वर्ल्ड news, अभी क्या किया हमने, अच्छा एनीवे <laughs> एक ही आज की। तो इजराइल ने अपॉइंट किया है रूवेन अजार को एज द नया ambassador to India with expanded diplomatic role, राजदूत कर दिया है बेसिकली ने भारत के लिए इजराइल ने अपॉइंट। इससे पहले कहां का था ये? इससे पहले था ये रोमानिया का। अब इजराइल के बारे में आपको बातें पता ही है, मोदी जी का मित्र प्यारा है वहां पर एक, क्या नाम है उसका? बेंजामिन नेतन्याहू, याद है इसका नाम? बेंजामिन नेतन्याहू प्राइम मिनिस्टर यहां का। यहां के हम प्रेसिडेंट की बात करें तो आइसैक हर्जोग, आइसैक हर्जोग हो जाता है। कैपिटल इनकी जेरूसलेम है, आजकल क्योंकि मुद्दा ही बहुत है, ठीक है, इन चीजों को थोड़ी सी ध्यान रखेंगे हम। और बस ठीक है, है ना। चलिए कितनी देर होगी? अरे पेन गिर गया मेरा। 43 मिनट्स, क्या बात है, बहुत ही बेहतरीन बढ़िया तरीके से हमने काफी सारे आज के करंट अफेयर कर लिए हैं। अब थोड़ी सी पिछले कल के करंट अफेयर की रिवीजन कर लें, क्यों कहते सर अगर याद रहेगा तभी तो पेपर में करेंगे, अगर याद ही ना रहा तो पेपर में क्या करके आएंगे। बच्चे ना मुझ पर हंसते हैं इस बात पर कि सर इतना थोड़ी याद करना होता है, इतनी थोड़ी रिवीजन करनी होती है। बेटा पेपर दो, पता लगेगा, रिवीजन ही है जो आपका पेपर पास कराएगी, बाकी तो सब टाइम पास ही चला होता है। करेक्ट है?
चलिए, अरे एक मिनट यार, ये पीपीटी बंद हो गई, एक मिनट दोस्तों, बस एक मिनट का समय लूंगा। अब पता मेरे को बच्चों को यही थोड़ा लगता है, बच्चे यहाँ पर टूट जाते हैं, बच्चे कहते हैं कि नहीं सर यार रिवीजन क्यों करवा रहे हो यार, और करा दो और करा दो। बच्चे एक चीज ध्यान रखना, दिन के मैं सौ, मान लो दिन के मैं बीस करंट अफेयर कराता हूँ, महीने के कितने हो गए छह सौ, छह महीने के छत्तीस सौ। मैं बीस नहीं कराऊंगा, मैं दस बारह पंद्रह के लगभग कराऊंगा, और इतनी मेरी गारंटी होगी कि अस्सी टू नब्बे परसेंट करंट अफेयर वहां से आएंगे। अब आपकी मर्जी है, मेरे साथ दस बारह करके महीने के तीन सौ, छह महीने के अठारह सौ करंट अफेयर को दो बार पढ़ना है या फिर छत्तीस सौ को एक बार पढ़ना है, वो आपकी कॉल है। अस्सी टू नब्बे परसेंट की जिम्मेवारी मेरी है, उसी में से आएगा। चलिए ठीक है, आओ पिछले कल की करंट अफेयर रिवीजन। यूके बोल रहा है कि अंडर सोलह से नीचे वाले बच्चों के लिए भैया सोशल मीडिया को हमने बैन कर देना है, पहला बहुत इंपॉर्टेंट। दूसरा, चाइना ने चौबीस सौ मीटर नीचे दुनिया की सबसे गहरी लेबोरेटरी बनाई है, लेबोरेटरी का नाम क्या रखा था? डर्फ। अगला, हार्दिक पांड्या को बना दिया मुंबई इंडियंस के कैप्टन, रोहित शर्मा को रिप्लेस करके। ईस्टर्न आई एक यूके की मैगजीन है, उन्होंने शाहरुख खान को बोला कि सबसे वर्ल्ड का टॉप एशियन सेलिब्रिटी है। और मिशन अंटार्कटिका खत्म हुआ, साढ़े सात हजार स्क्वायर फीट का एक झंडा पचहत्तर किलो का, उसे अंटार्कटिका के माउंट विंसन पर फहरा के आई थी हमारी टीम। नेक्स्ट, पुणे ने चाइना को पीछे छोड़ दिया सारे में, एसपी ग्लोबल कॉलेज, राइट, हाँ एसपी एसपी कॉलेज में तीन हजार छियासठ लोगों ने मिलकर पढ़ा, रिकॉर्ड तोड़ा चाइना का। चाइना में एक साथ थे दो हज़ार आठ सौ चौरासी लोग। और पढ़ा क्या इन्होंने? पढ़ा निसर्गाचा नाश करू नाका को पढ़ा तीन मिनट तक लगातार। और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने एलआईसी और मास्टर कार्ड के साथ मिलकर एक क्रेडिट कार्ड निकाले हैं। और ओला ने कृत्रिम एआई लॉन्च किया है। क्वेश्चन ऑफ द डे लेते जाओ, क्वेश्चन ऑफ द डे लेते जाओ, क्वेश्चन ऑफ द डे लेते जाओ। डब्ल्यूपीएल 2024 का ऑक्शन हुआ, सबसे महंगे खिलाड़ी हुए, दो लड़कियां हुई हैं सबसे महंगी, एक गुजरात जायंट ने खरीदी, एक दिल्ली कैपिटल ने खरीदी। दोनों का नाम आपको कमेंट्स में लिखना है। किसी भी तरह की कोई भी शंका है तो टेलीग्राम चैनल का नाम है भैया करंट अफेयर्स बाय गगन, बिना स्पेस के ये सर्च कर लेना। पीडीएफ भी क्लास की जस्ट पांच मिनट में आपको वहां पर मिल जाएगी। कमेंट जरूर करना और ये जरूर बताना जो मैंने बैंक वाला क्वेश्चन पूछा था कि हर बैंक के करंट अफेयर के बाद उसके बारे में डिटेल बताऊं या ना बताऊं। All the best guys, take care and bye bye.